नेहा मरदा के घर आई लक्षमी, प्रीमेचियोर बेबी गल को दिया आक्टरस्ट ने जन्म, दीवी की फेमस आक्टरस्ट नेहा मरदा के हॉस्पिटल में एडमिट होने की खबरे सामने आई थी, जिसके बाद फैंस काफी ज्यादा परिशान भी हो गए थे, नेहा की बेटी को जन्म दिया है, लेकिन उनकी डिलेवरी प्रीमेचियोर है, बताया जा रहा है कि अभी बच्ची होस्पिटल में ही आइडमिट है, मीडिया रिपोर्ट की माने तो एक हफते पहले ही नेहा को कॉल करता कि एक होस्पिटल में भरती करवाया गया था, फिलहाल वो ठ बेटी को जन्म दे चुकी है, बताया जा रहा है कि उनकी बेटी भी बिल्कुल ठीक है, नेहा मर्दा ने इटाइम से बात चीत की है, जिसमें उन्होंने कई बड़े खुलासे भी की है, प्रेगनेंसी की बाद से ही उन्हें ब्लाइट प्रेशर की प्रॉब्लम हो रही थी, पाच्वे महीने तक उन्हें और भी ज्यादा परिशानी होने लगी थी, नेहा को पहले ही पता चल गया था कि कुछ दिक्कते आने वाली है, लेकिन वो सब सही हो चुका है, आपको बताते चले कि नेहा मर्दा ने साल 2012 में पट्ना के बिजनसमैन आईश्मा अगरवाल के सा अपनी शादी की और अपनी शादी के 10 साल बाद अपने बच्चे का वलकम किया है, तीवे आक्ट्रेस नेहा मर्दा ने कई शोस में अपने आक्टिंग का जलवा बिखे रहा है, उनकी आक्टिंग को लोगों ने काफी ज्यादा पसंद भी किया है, नेहा ने फेमस सीरियल वाली का वदू में गहना का किरदार निबाया था, जिसके बाद वो घर-घर में फेमस हो गई थी नेहा कई सालों तक इस शो का पाट रही और अपनी दमदार अक्टिंग से सभी लोगों का दिल जीत लिया था, खुल आपका इस पूरी अपडेट पर क्या कुछ है कहना हमे कॉमेंस में जरूर बताए, ऐसी ही अपडेट के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें